नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चीर परिचे दोस्तों पस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बहधी महतो पूर्ण जानकारी को ले करके जी हाँ आज का हमारा टॉपिक है सिर्फ एक चीकू आपको इन छे अद्भूत फायदों से उत्प्रोत कर देगा चीकू खाओ ज चीकू पाए जाते हैं भारत वर्श जैसे विशाल देशों में चीकू की कई सारी प्रजातियां पाई जाती हैं समान्य तह एक चीकू का वजण 100-150 ग्राम तक होता है किन्तु इनका आकार प्रजातियों के अनुसार अलग-अलग हो सकता है आकार प्रकार से आगे बात करें तो चीकू का भारते फलो में एक विशिष्ट स्थान है और सम्पून देश में समान रूप से और चाव के साथ खाया जाता है इन सब के अतिरिकते चीकू में बहुत से स्वास्थे लाव भी छीपे हुए होते हैं जो हम जाननेंगे आज आखों को सुधारता है जब चीकू के स्वास्थे लावों के बात हो रही है तो इससे पहले कोई और लाव ध्यान में आही नहीं सकता चीकू में बहुत ही उत्म प्रकार का और प्रचुर मातरा में विटामिन A मिलता है विटामिन A आखों के लिए सबसे ज़्यादा जरूरी ततों में से एक है चीकू के इस लाव को पाने के लिए रोज एक या दो चीकू का सेवन किया जाना चाहिए हड्यों को मजबूत करता है जिहां चीकू में केलशियम, फासफोरस और आईरन ततों पाये जाते हैं और ये तीनों ही ततों हड्यों को मजबूत बनाने के लिए सबसे ज़्यादा जरूरी है चीकू में मजबूत इन तीनों ततों का लाव उठाने के लिए यदि बचपन से ही चीकू का नियमित सेवन किया जाए तो बढ़ती उम्र के साथ हड्यों के कमजोर होने की शिकायत नहीं होगी इसके साथ साथ ये कबज से रहत दिलाता है पूरे चीकू फल में घुलनशील फाइवर मौजूद होता है जो पुरानी से पुरानी कबज में भी नियमित सेवन किये जाने पर लाव करता है यदि चीकू के साथ पके पपीते का भी सेवन किया जाए और बाद में बहुत थोड़ा सा गुनगुना पानी पिया जाए तो यह प्रियोग बहुत ही उत्तम लाव प्रदान करता है गर्भावस्था में अत्यंत लाव कारी होता है गर्भावस्था के समय जरूरी मुख्य तत्व जैसे की कैल्शियम, आयरोन, विटामिन बी इत्यादी चीकू में पाय जाते है साथ ही इसका विशिष्ट स्वाद गर्भावस्था में होने वाली जी मिचलाने की समस्या का भी समाधान देता है इस प्रकार ये समझा जा सकता है कि यदि गर्भावस्था में नियमित चीकू का सेवन किया जाए तो यह गर्भवती महिला और होने वाले शिष्व दोनों को ही मजबूत बनाता है उर्जा का श्रोत चीकू में ग्लुकोज के अवयाव बहुत ही ज्यादा मातरा में पाये जाते हैं जिस कारण से चीकू सेवन किये जाने पर तुरंत ही शरीर को उर्जा की पूर्टी हो जाती है भूख को कम करता है चीकू का एक विशेश गून होता है कि यह भूख लगना कम करता है इसका यह असर चार से पांच चीकू खाने के बाद आता है ऐसी अवस्था में यह उन लोगों के लिए विशेश लापकारी हो सकता है जो जादा भूख लगने की वजह से जादा खाते रहते हैं और इस कारण से उनका वजन बढ़ने लगता है यदि वो भूख लगने पर 4-5 चीकू का सेवन करें तो शरीर में लंबे समय तक उर्जा बनी रहेगी और भूख भी नहीं लगेगी चीकू में ग्लुकोज बहुत ही प्रचूर मातरा में पाया जाता है जिस कारण से यह मधुमिह के रोग्यों में शुगर के लेवल को बढ़ा सकता है अतह मधुमिह के रोग्यों को सलाह है कि वो चीकू का सेवन अपने चिकित्सक के परामर्श के अनुसार ही करें आयरुवेद के माध्यम से दी गई यह हमारी जानकारी आप सभी के लिए अगर अच्छी हो और अच्छी लगी आपको तो जरूर अपने दोस्तों के साथ सेवर तो जरूर अपने दोस्तों के साथ शेयर करें जिहां दोस्तों तो यह थी आज की जानकारी आप सभी के लिए चीकू के फायदों से रिलेटेड अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे ए तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों.